हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं BHARTI AIRTEL के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर फोर का result आ चुका है सामने, तो कैसा रहा इस कंपनी का result और इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं दिया है, तो कितने रुपीस का दिया है, कब तक हमारे अकाउंट में आ जाएगा, वो भी डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। तो ये वीडियो अंत तक देखते रहना। BHARTI AIRTEL की बात करें तो इस कंपनी के results आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सबसे पहले इस कंपनी ने डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है। कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को तीन रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड देने वाली है। इसी के साथ साथ इस कंपनी ने यहाँ पर एनुअल जनरल मीटिंग का भी अनाउंसमेंट कर दिया है। एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर इस कंपनी ने यहाँ पर से record date and ex date बता देगी इस कंपनी की डिविडेंड की। और इसी के साथ साथ एनुअल जनरल मीटिंग के तीस दिन के बाद आप लोगों के अकाउंट में यह तीन रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड है वो पे कर दिया जाएगा, बैंक अकाउंट में डिविडेंड आ जाएगा। इस कंपनी के results आप लोगों के सामने सारी अमाउंट्स मिलियंस में है, सारी की सारी यहाँ पर result के अंदर ये कंसोलिडेटेड result है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी के results को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का total income three lakh fifteen thousand one hundred eighty nine lakh eighty nine million rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिल जाता है। इनकम के अंदर क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंटिन्यूस इजाफा देखने को मिल रहा है। कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो मेजोरिटी एक्सपेंस इसका नेटवर्क ऑपरेशन एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। बाकी कंपनी का टोटल एक्सपेंस की बात करें one lakh fifty fifty four thousand six hundred million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। एक्सपेंस भी बढ़ रहे हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है। कंपनी का परफॉर्मेंस ओवरऑल अच्छा होता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं। ऑपरेशन यहाँ पर दोनों कंटिन्यूस एंड डिस और कंटिन्यूस ऑपरेशन को मिलाकर कंपनी का टोटल एक ऑपरेशन यहाँ पर total net profit thirty seven thousand one hundred fifty million rupees का देखने को मिल जाता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इस कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर एक अच्छा खासा इजाफा देखने को मिल रहा है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट ऑलमोस्ट दुगने हो चुके हैं। पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले इस कंपनी के results आप लोग देखोगे तो कंपनी के results में टू पॉइंट फाइव एक्स का यहाँ पर यहाँ पर इजाफा देखने को मिल जाता है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी यहाँ पर माइनस में, देखो पिछले साल तो कंपनी ने यहाँ पर से लॉस मेकिंग बिजनेस किया था, जो यहाँ पर से लॉस मेकिंग बिजनेस अभी प्रॉफिटेबल होता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी के प्रॉफिट्स यहाँ पर से धीरे धीरे करके बढ़ रहे हैं, जो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। इस कंपनी के यहाँ पर से ईपीएस की बात करें, अर्निंग पर शेयर भी आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। अर्निंग पर शेयर इस कंपनी का three point five nine rupees का देखने को मिल जाता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर ईपीएस के अंदर भी एक अच्छा इजाफा है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी इस कंपनी का ईपीएस लॉस मेकिंग से अभी प्रॉफिट मेकिंग आता हुआ नजर आ जाता है, जो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी के ओवरऑल results आप लोगों को मैं पाँच स्टार में से यहाँ पर से फोर पॉइंट फाइव स्टार में दूंगा। यार पर्सनली यार कंपनी के results अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं और अच्छे तरीके से कंपनी अपने आप को रिवाइव कर रही है। इस कंपनी के यहाँ पर से results आप लोगों के सामने प्रेजेंट मैंने बता दिए। कंपनी के results अच्छे हैं। बाकी इस कंपनी के अंदर जो आप लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, न्यू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या अपने पोर्टफोलियो में थोड़े शेयर्स ऐड करना चाहते हो तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, वहाँ पर खरीदारी करके चल सकते हो। बाकी यार कोई भी एक लेवल नहीं है जहाँ पर आप लोग खरीदारी करके चलना, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर से सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का लेवल है वो सपोर्ट का काम कर रहा है पिछले कुछ टाइम से, तो ये लेवल्स के ऊपर खरीदारी करके चलना, खरीदारी करनी है तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, ठीक है। इस कंपनी की बहुत ज़रूर से नज़र रखो। वीडियो पसंद आए तो जो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.